नमस्कार, SM NEWS में आप सभी का स्वागत है। मैं सरिता कुमार और आप देख रहे हैं SM NEWS. आज हमारे साथ है एडवोकेट IRG, जो कि bahujan samaj के बहुत बड़े चिंतक हैं और bahujan samaj को हमेशा जागरूक करने के लिए तत्पर रहते हैं। आज हम इनसे पूछना चाहेंगे, sawarn samaj हमेशा कहता है कि जातिगत आरक्षण खत्म होना चाहिए क्योंकि इससे विकास नहीं हो पा रहा है, लेकिन एक तरफ वो खुद ही 10% आरक्षण की मांग करता है। इसमें आप क्या कहना चाहेंगे?
देखिए, जो रिजर्वेशन शुल्काष्टों से संबंधित रिजर्वेशन है, वो रिजर्वेशन शुल्काष्टों संबंधित एक तो उनकी एजुकेशन के संबंध में है, एक उनके नौकरियों के संबंध में है, जो आर्टिकल आर्टिकल 15 और आर्टिकल सोलह चार में और आर्टिकल 15 में है और आर्टिकल 335 में है। ये शुल्काष्टों का रिजर्वेशन है। दूसरे प्रकार का रिजर्वेशन एक पॉलिटिकल रिजर्वेशन है जिसकी मियाद 10 साल के लिए रखी थी। और जो नौकरियों का रिजर्वेशन है और जो सर्विसमैन रिजर्वेशन है उसकी भारतीय संविधान में कोई मियाद नहीं है। जो 10 साल वाला रिजर्वेशन है एमएलए और एमपी के लिए, उसको अच्छी नीयत से वो लागू नहीं किया गया है, इसलिए हर 10 साल बाद वो रिजर्वेशन बढ़ता रहता है। दूसरा जो नौकरियों के बारे में है, मोदी सरकार ने पूरे शुल्काष्टों का दम घोटने के लिए कोई नौकरी नहीं निकाली है। आज पूरा देश में त्राही त्राही मची हुई है बीजेपी सरकार के कारण, केंद्रीय सरकार के कारण। यहाँ पे कोई रिजर्वेशन नहीं है, इसलिए उनको संस्थाओं को प्राइवेट करना शुल्काष्टों के नौकरी देने के अधिकार को छीनने के बराबर है। इसलिए मोदी सरकार सबसे ज़्यादा इनकम्पिटेंट है, असक्षम है देश को चलाने के लिए। और जो बीजेपी की की सरकार है वो देश के लिए बहुत ज़्यादा खतरनाक है। और अगर खाने में एक जहर की बूंद पड़ जाए तो संपूर्ण खाना बेकार हो जाता है। अगर आरएसएस और बीजेपी वाले जो लोग हैं, ये जो प्राइवेटाइजेशन कर रहे हैं आ, सरकारी इंस्टीट्यूशनों का, उनके डिपार्टमेंटों का, ये एक जहर का काम कर रहे हैं और ये जहर उनके लिए प्राणघातक है जो अनुसूचित जाति के लोग हैं। जो दूसरी तरफ, दूसरा ऑन दी अदर हैंड, जो जो आ, जो इकोनॉमिक वीकर सेक्शन के जनरल के लोग हैं, नॉन शेड्यूल कास्ट के लोग हैं, उनको 10% रिजर्वेशन सरकार ने गलत दिया है और उनकी नीति जो है ये गलत दिया गया। जो लोग इंटरकास्ट मैरिज करें, जो नॉन शेड्यूल कास्ट के लोग शेड्यूल कास्टों के साथ या या शेड्यूल कास्ट के लड़के नॉन शेड्यूल कास्ट लड़कियों के साथ में शादी करें, उनको रिजर्वेशन मिलना चाहिए 10%। और कभी समाज, क्योंकि यहाँ छुआछात बढ़ावा देता है और यहाँ पर देश के अंदर एक डीएम भले ही भले ही कितना अनपढ़ या गंवार क्यों ना हो, वो अपने एक एक ब्राह्मण अनपढ़ गंवार हो, वो अपने आप को शेड्यूल कास्ट के डीएम से ज़्यादा पूज्यनीय समझता है, इसलिए उसको रिजर्वेशन नहीं देना चाहिए। जो इंटरकास्ट को तोड़े, इंटरकास्ट मैरिज करें और और जातिवाद को ख़त्म करें, देश में समानता लाने की बात करें, ये 10 के बजाय 15% उनको दो। लेकिन शेड्यूल कास्टों को रिजर्वेशन देना केवल उनके साथ धोखा करना। अगर कोई नौकरी नहीं है, उनकी फीसें इतनी इतनी ज़्यादा हैं और आप देखिए लोगों को रोज़गार नहीं है, पूरा देश डूब रहा है, बैंकों में ब्याज सबसे ज़्यादा कम है और आप बैंकों का विलय कर रहे हैं, तो आप देश को एक तरह से बर्बाद कर रहे हैं, लूट रहे हैं। और आपका चंद्रयान भेजना, चंद्रयान भेजना ये शुल्काष्टों को नरक में भेजने के बराबर है। आप एक बार अलीगढ़ से जो मेट्रो अपनी अपनी ईएमयू गाड़ियाँ चलती हैं, एक आदमी अगर चढ़ जाए ट्रेन में तो निकल नहीं सकता, निकल जाए तो चढ़ नहीं सकता। दिल्ली की डीटीसी की बस में जो नंदनगरी सुंदर नगरी से बस आती हैं, उनमें पैर रखने के लिए जगह नहीं है। तो आप जो मेट्रो का किराया कम करिए, आप आप लोगों को रोज़गार दीजिए, संविधान का जब ही तो फ़ायदा है। अगर कोई भी दवा कितनी अच्छी बना दी जाए, अगर उसके रोगी को दवा ना दी जाए तो वो बिल्कुल उसके लिए जहर है। और मैं ये कहूँगा कि जो रिजर्वेशन है वो दो प्रकार का है। एक वो रिजर्वेशन है जो हमारे स्कूलों के लिए है, एडमिशन के संबंधित में, दूसरा नौकरी के लिए, उसकी कोई मियाद संविधान में नहीं है। दूसरा जो पॉलिटिकल रिजर्वेशन दिया गया भारतीय संविधान में एमएलए एमपी वगैरह के लिए, वो दस साल के लिए दिया गया है। लेकिन एमएलए एमपी भी वो चुन के जाते हैं जो उनके गुलाम होते हैं। अगर आज बीजेपी के सारे एमएलए शुल्काष्टों के एससी एसटी के अगर रिजाइन कर दें तो बीजेपी की गवर्नमेंट गिर जाएगी। शुल्काष्टों को अधिकार मिलेंगे, लेकिन शुल्काष्टों के एमएलए एमपी किसी पार्टी के हों, वो अगर अपना मुंह खोलते हैं तो जवाई लेने के लिए खोलते हैं, शुल्काष्टों पर अत्याचार के लिए कोई मुंह नहीं खोलते। और आदि आज के ज़माने में मोदी सरकार या योगी सरकार पूरी तरह से फेल है, नाकामयाब है और देश को डुबा रही है। और ये शुल्काष्टों के लिए बहुत बड़ा खतरा है, देश की इकोनॉमी के लिए खतरा है, देश के बैंकों के लिए। एक तरफ इंदिरा गांधी बैंकों का नेशनलाइजेशन करती है उसके 1969 में चौंसठ के दलितों के आंदोलन के बाद, और दूसरी बात दूसरी तरफ ये प्राइवेट कर रहे हैं, ये लोगों को बेरोजगार कर रहे हैं। जैसे प्राइवेटेशन होगा कोई रिजर्वेशन नहीं मिलेगा और कोई भी शुल्काष्ट तरक्की नहीं कर पाएगा, ना ही साइंटिफिक एजुकेशन ले पाएगा। हकीकत में भारतीय संविधान को को फेल करने में बीजेपी और आरएसएस के लोग लगे हुए हैं। एक मैं आपको बताना चाहता हूँ इस संबंध में, जो साधु बन गए हैं, जैसे योगी आदित्यनाथ साधु बन गए, उनको सीएम बनने की क्या ज़रूरत है? जो निंदना वगैरह आदि आदमी जो साधु बन के कपड़े साधु के पहन के पार्लियामेंट जा रहे हैं, अरे आपने मंदिर देखना है, आपका मतलब मंदिर पे कोई विश्वास नहीं है, भगवान पे कोई, ईश्वर पे कोई विश्वास नहीं है, आपको पॉलिटिकल सत्ता का सुख चाहिए, आपको धन चाहिए, आपको लालच चाहिए, तो आप साधु क्यों बने? उनको उखाड़ फेंको, उन कपड़ों को फेंको, आप आके पॉलिटिशियन बनो, अपनी शादी करवाओ, अपना ब्रह्मचारी बनने के क्यों ढोंग कर रहे हो? इसलिए देश की जितनी भी ताकत मोदी सरकार की हो, शुल्काष्टों को बर्बाद करने पे, उनके विकास की जड़ों को काटने पे, और मैं आपको एक संदेश ये देना चाहता हूँ, एक ज़माने में स्पेशल रिक्रूटमेंट नौकरी में निकली थी राजीव गांधी के ज़माने में, कांग्रेस के राजीव गांधी के के स्पेशल रिक्रूटमेंट निकालने के बाद कोई पार्टी आज तक स्पेशल रिक्रूटमेंट, चाहे बीजेपी की गवर्नमेंट हो चाहे आम आदमी पार्टी की हो, निकाल नहीं पाई है। केजरीवाल साहब ने कोई स्पेशल रिक्रूटमेंट शुल्काष्टों के लिए एस सी एस टी को नहीं निकाल पाई है। ये शुल्काष्टों को बर्बाद कर रहे हैं, उनकी बोर्ड का दोहन करना चाहते हैं, उन्हें कोई रोजगार नहीं देना चाहते और उनके लिए कोई भी लाभ की प्रक्रिया नहीं है। जो स्टेट पॉलिसीज़ हैं कि आप डेवलपमेंट करोगे महिलाओं का, आप शुल्काष्टों का, उसमें बीजेपी गवर्नमेंट फेल हो गई है और बीजेपी गवर्नमेंट आम आदमी पार्टी को को शुल्काष्टों को वैसे ही छोड़ देना चाहिए जैसे हम शमशान में पड़ी हुई हड्डी को छोड़ छोड़ देते हैं। Thank you very much, बहुत बहुत धन्यवाद।
अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करें और घंटी का बटन बिल्कुल भी दबाना ना भूलें ताकि सभी लेटेस्ट खबरें पहुंच सकें आप पे सबसे पहले।